शिक्षक नियमावली को लेकर जहां नियोजित शिक्षक सड़कों पर है, डोमिसाइल नीति वापस लागू करने की बात कर रहे हैं, वहीं महागठबंधन सरकार में वाम दल है जो शिक्षकों के मांग के साथ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रदर्शन किया जा रहा है।
कि आज हमारे सारे शिक्षक बिहार के 4 लाख शिक्षक आज धरना और प्रदर्शन कर रहे हैं।
डोमिसाइल नीति आप लोग फिर से वापस लेने की बात कर रहे हैं सरकार
हम उनकी आवाज के साथ हैं खड़े। हम
सरकार में नहीं है, सरकार का समर्थन कर रहे हैं बाहर से, और जनहित के जो सवाल है लोकहित के, उसको हम लोग उठाते रहे।
सदन में भी हम आकर उनके साथ समर्थन में हम विरोध कर रहे हैं और आवाज बुलंद
इसके लिए हम लोग को लाठी खाना पड़े, गोली खाना पड़े, हम लोग खाएंगे और आंदोलनरत शिक्षकों का समर्थन करेंगे। उनकी जो मांग है जायज है कि डोमिसाइल नीति जो है उसको बहाल किया जाए, शिक्षक कर्मियों को, नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए और शिक्षक नियमावली पर पुनर्विचार किया जाए।
क्या मुख्यमंत्री से आप लोगों की बात हुई या आने वाले समय में बात होगी?
बिल्कुल होगी, बातचीत होगी और हम लोग उनसे अपील करेंगे कि जो आंदोलनकारी शिक्षक हैं, शिक्षक नेताओं के डेलीगेशन से वो बात करें, सम्मानजनक वार्ता हो, उनकी समस्याओं के समाधान का प्रयास।
डोमिसाइल नीति वापस लेने को लेकर आज शिक्षक जो है गर्दनी बाग में धरना प्रदर्शन।
वापस लेने नहीं, बहाल करने के लिए। ये वापस हो चुका है नई नियमावली में, उसको वापस कीजिए। स्थानीय जो सूबे के शिक्षक हैं उनको मौका मिलना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 4 नेशन में आपके साथ अभिजीत सिंह।
लेकिन जिस तरह से शिक्षा में जो सुधार की बात कही जा रही है कि बाहर से लोग आएंगे, ये सुधार हो सकता है?
आज शिक्षक अभ्यर्थी और शिक्षक के द्वारा आज पटना के सड़कों पर उतरे हैं और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं भाकपा माले के
अब हम लोगों को तो नहीं लगता है, हम लोगों को नहीं लगता है, इसीलिए शिक्षकों की मांगों का समर्थन कर रहे हैं।
तो ये लोग हैं शिक्षक।
अगर बिहार में शिक्षक नहीं है वैसे, तो फिर प्राइवेट स्कूलों में बढ़िया पढ़ाई कैसे हो रही है? इंग्लिश के टीचर, मैथ के टीचर, साइंस के टीचर हैं तो वहाँ, यहाँ नौकरी नहीं मिली तभी तो वहाँ जाके काम कर रहे हैं।
माले के जो नेता है साहब महबूब जी, आज नियोजित शिक्षक जो है वो सड़कों पर है।
हम लोग जो शिक्षक नियुक्ति नियमावली है उनमें संशोधन की मांग करते हैं हम लोग, और हम लोग साफ साफ बोल रहे हैं कि नियोजित जो शिक्षक है जिन्होंने 15 साल तक शिक्षा में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, उनको सरकारी शिक्षक का दर्जा दे दिया जाए, उनकी परीक्षा नहीं ली जाए और डोमिसाइल नीति लागू किया जाए। ऐसे ही बिहार के शिक्षित नौजवानों को नौकरी वगैरह नहीं मिल रही है, तो अगर डोमिसाइल हटा दिया जाएगा तो दूसरे प्रदेशों के शिक्षित रोजगार आकर के यहाँ, बेरोजगार आकर के यहाँ पर अपना रोजगार हासिल कर सकेगा। तो ऐसा हमारा जो शिक्षक है, हमारे जो अभ्यर्थी है, वो वंचित हो जाएंगे।
लेकिन शिक्षा में एक सुधार की बात कही जा रही है, बाहर से लोग यहाँ आएंगे, उनके साथ जो है उनका अनुभव है वो अपना शेयर करेंगे, तब जाकर कुछ एसिमिलेशन होगा तब
हम लोग नहीं चाहते कि भाजपा सत्ता में
ना, शिक्षा में सुधार की मांग तो हम लोग करते हैं और गुणवत्ता शिक्षा दी जाए, और शिक्षा जो बर्बाद हो गई इसका जिम्मेदार कौन है? कौन है जिम्मेदार? तो ये जिम्मेदारी तय करना होगा और इस जिम्मेदारी को कबूल करके हमें सब्जेक्ट वाइज वैकेंसी बहाल करनी होगी और सब्जेक्ट के मुताबिक अगर हमें शिक्षक अगर नहीं मिलते हैं तो फिर हम वैकल्पिक व्यवस्था के लिए सोच सकते हैं।
क्या मुख्यमंत्री को क्या बात है?
मुख्यमंत्री ने कल विधायक दल के जो महागठबंधन की जो विधायक दल है उनकी बैठक में हमें आश्वासन दिया है कि 14 तारीख के बाद हमारे साथ उनकी मुलाकात होगी, एक बैठक होगी और शिक्षा नियमावली में सकारात्मक कदम उठाने का उन्होंने आश्वासन दिया।
मोदी जी खुद बोल चुके हैं कि भगवान भी आएगा तभी वो राज्यकर्मी का दर्जा नहीं दे सकता है। हम लोग भूले नहीं है, बिहार के शिक्षक भूले नहीं है। सुशील मोदी जो उप मुख्यमंत्री थे, दौड़ा दौड़ा करके महिला शिक्षकों की पिटाई करवाई थी उन्होंने।
तो मुख्यमंत्री 14 तारीख को जो है वो सभी दलों के नेता से यानी सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है शिक्षा नीति को लेकर। तो देखना होगा वहां पे क्या कुछ डोमिसाइल को लेकर सरकार की अगले रणनीति जो है वो देखने को मिलती है। Samachar Plus के लिए पटना से मनीष हुसैन।